हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे हैं आप सब। साउथ अफ्रीका वर्सेस बांग्लादेश के बीच जो मुकाबला है काफ़ी इंटरेस्टिंग हो चुका है। अगर बांग्लादेश टीम यहाँ पर तीन चार विकेट साउथ अफ्रीका के इकट्ठे ले जाती है तो कहीं ना कहीं मोमेंटम बांग्लादेश के साथ जाएगा। परंतु बात करते हैं पहले हम बांग्लादेश की बल्लेबाजी की। बहुत इंप्रेसिव और बहुत ही ज़बरदस्त बल्लेबाज है mahamudul hasan joy। इनका नाम याद रखिए, आने वाले टाइम पे आपको बहुत बड़े स्टार मिलने वाले हैं ये, क्योंकि बांग्लादेश की फ्यूचर की प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है टेस्ट मैच में मेरे हिसाब से खास तौर पे। और अगर आप इनको ओडीआई में भी मौका देंगे तो आपको अच्छा करते हुए नजर आएंगे। रेड बॉल में इनका जो टेम्परामेंट है बहुत ही शानदार दिखा और हर तरफ ये शॉट लगाते हुए दिखाई दिए और बड़े बड़े हिट भी लगाए इन्होंने और ये दिखाया कि टेलेंडर के साथ बल्लेबाजी कैसे की जाती है। अगर तस्कीन अहमद या फिर जो बाद में इबादत हुसैन या खालिद हैं, अगर वो बीस बीस दस दस का रन का अगर योगदान दे जाते तो कहीं ना कहीं बांग्लादेश की जो टीम है वो साढ़े तीन सौ कम से कम करने में पूरी तरीके से कामयाब रहती। परंतु पहला सेशन जो था वो बांग्लादेश ने अपने नाम किया, विकेट नहीं खोई। लिटन दास और महामुदुल के बीच में काफ़ी अच्छी पार्टनरशिप लगी, परंतु जैसे ही सेकंड सेशन आता है वहाँ पर शुरुआती लिटन दास के आउट से होती है और उसके बाद थोड़ी सी पार्टनरशिप लगती है यासिर अली के साथ, उसमें फिर रन आउट हो जाते हैं। फिर मेहदी हसन के साथ पार्टनरशिप लगती है, जैसे मैंने कहा था कि तीस तीस चालीस चालीस पचास पचास रन की जो पार्टनरशिप होगी ना वो मैच का सिनेरियो चेंज कर देगी। और आप यहाँ पर आपको दिख रहा है कि बांग्लादेश की टीम 69 रन से पीछे थी। अगर थोड़ा बहुत अगर उनके टेलेंडर्स अच्छी बल्लेबाजी कर जाते तो बांग्लादेश आपको यहाँ पर अच्छा दिखता। जो महमूदुल्लाह उन्होंने वंडरफुल इनिंग खेली है और 21 ईयर्स के वो भी, और साउथ अफ्रीका में जिस हिसाब से अपनी वो परफॉर्मेंस कर रहे हैं ना, तो आपको भविष्य में जैसे इंग्लैंड जाएंगे या फिर न्यूजीलैंड जाएंगे, न्यूजीलैंड में भी इन्होंने अच्छा किया था और ऑस्ट्रेलिया में जाएंगे वहाँ भी आपको अच्छा करते हुए देख सकते हैं। और अभी यहाँ पर श्रीलंका आने वाली है बांग्लादेश में, तो इनके ऊपर निगाह बनाए ज़रूर रखना। अगर यहाँ पे आने वाले दिनों में क्या हो सकता है, अभी दो दिन बचे हैं, तो साउथ अफ्रीका मेरे हिसाब से तीन का जो रन रेट है वो रखने की कोशिश करेंगे और 250 से 270 के बीच रन बनाएंगे और साढ़े तीन सौ के बीच में बांग्लादेश को टारगेट देने की कोशिश करेंगे। परंतु बांग्लादेश को कोशिश करनी चाहिए कि उनको सौ डेढ़ सौ से ऊपर ना जाने दें, क्योंकि साउथ अफ्रीकन टीम जो वो भी कहीं ना कहीं टायर्ड हो चुकी है। बांग्लादेश टीम ने भी हंड्रेड प्लस ओवर खेले हैं, तो बांग्लादेश को इस चीज़ का फ़ायदा उठाना चाहिए। छः रन तो बनाए साउथ अफ्रीका ने जब आज का पूरा दिन खत्म हुआ, रेन स्टॉप प्ले हो गया, परंतु जो सुबह का टाइम होगा ना, पहले सेशन में आपको आते ही विकेट निकालने, तस्कीन अहमद, इबादत हुसैन लगा दीजिए अपनी जान और कर दीजिए इतिहास रच, रच दीजिए। मैं तो यही चाहता हूँ। और यहाँ पर बांग्लादेश टीम को आप गेम की तारीफ तो आपको करनी पड़ेगी कि इन्होंने अपने आप को और बेहतर तरीके से डेवलप किया है और काफ़ी इनिंग ग्रो करते हुए आए यहाँ पर। और आप बताइए कि बांग्लादेश टीम को क्या करना चाहिए आगे आने वाले समय में, और इस टेस्ट मैच में बांग्लादेश की टीम जीत सकती है, ये भी बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो बांग्लादेश टीम ये मुकाबला जीत भी सकती है। और अगर हम बात करें जो दूसरा मुकाबला पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच हो रहा था, वहाँ पर तो वन साइडेडली मुकाबला जीता पाकिस्तान ने और सीरीज़ अपने नाम करी। बाबर आजम ने दो लगातार शतक जड़े और इमाम उल हक तीसरे लगातार शतक से चूक गए, 85 पर वो नॉट आउट रहे, परंतु उनका फिर भी क्रिटिसाइज़ किया जाता है। और बांग्लादेश के जो एक्सपीरियंस खिलाड़ी है मुशफिकुर रहीम, उनसे काफ़ी उम्मीद थी कि वो चलेंगे और बांग्लादेश टीम को आगे सर्व करेंगे, परंतु उनकी जो बल्लेबाजी है कहीं ना कहीं निराश कर रही है। साउथ अफ्रीका में उनकी टेक्निक कहीं ना कहीं दिक्कत में आ रही है।
तो I think जो मैंने आपको गेम बताया साउथ अफ्रीका वर्सेस बांग्लादेश और पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में, आपको कौन सा बेहतर लगा और आपने क्या सीखा इस मैच में और आपको सबसे बड़ा ग्रोइंग स्टार कौन लगा, मैंने तो बता ही दिया। आप भी अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ।